हेलो दोस्तों, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे होंगे, ये है वर्ल्ड मैप। इसे Mercator's Map भी कहा जाता है और जो भी कंट्रीज आप इस मैप पर देख रहे हैं वो उनका एक्चुअल साइज नहीं है जो कि दिखाई दे रहा है। हालांकि जो कंट्रीज़ की शेप है वो वैसी हो सकती है, बट जो कंट्रीज़ का साइज़ है वो उनका ट्रू साइज़ नहीं है। जैसे कि आप देखिए रशिया को, कितना बड़ा लग रहा है ये, ऐसा लग रहा है कि आधे एशिया के बराबर रशिया है। और जो बाकी बची कंट्रीज़ हैं वो आसानी से रशिया में फिट हो जाएंगी और फिर भी रशिया में कुछ जगह खाली बच जाएगी। और इधर देखिए ग्रीनलैंड को, ये भी आधे रशिया के बराबर लग रहा है और ऐसा लग रहा है इसमें भी इंडिया चाइना आसानी से फिट हो जाएंगे, बट ऐसा नहीं है। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, आप ये सेंटर में एक लाइन देखिए, ये है इक्वेटर लाइन। जो भी कंट्री इक्वेटर लाइन के करीब होगी वो छोटी लगेगी उस कंट्री से जो इक्वेटर लाइन से बहुत दूर होगी, जैसे कि रशिया और ग्रीनलैंड और बाकी सब कंट्रीज। मैं अभी आपको कंट्रीज के ट्रू साइज दिखाता हूँ। सबसे पहले सर्च करते हैं ग्रीनलैंड को। ये मैंने ग्रीनलैंड सर्च किया और ये मैंने ग्रीनलैंड को सिलेक्ट किया और इसे लाते हैं इक्वेटर लाइन के करीब और देखिए ये है ग्रीनलैंड का एक्चुअल साइज। उधर ये आधे रशिया के बराबर लग रहा था और यहाँ पर ये आधे इंडिया के बराबर लग रहा है। ये है ग्रीनलैंड का ट्रू साइज। सेम मैं अभी आपको करके दिखाता हूँ रशिया के साथ। इधर देखिए रशिया कितना बड़ा लग रहा है और सर्च करते हैं रशिया को। ये रशिया को सिलेक्ट किया और ये इक्वेटर लाइन के करीब लाया और ये है रशिया का एक्चुअल साइज। वहाँ पर कितना बड़ा लग रहा है और यहाँ पर कितना छोटा लग रहा है। ये है रशिया का ट्रू साइज। सेम आप चाइना के साथ भी कर सकते हैं। इधर देखिए चाइना कितना बड़ा लग रहा है इंडिया से और अभी सर्च करते हैं चाइना। यहाँ पर देखिए चाइना कितना बड़ा लग रहा है इंडिया से और जब इसे इक्वेटर लाइन के करीब लाते हैं, ये है चाइना का ट्रू साइज। अभी ये इंडिया से उतना बड़ा नहीं लग रहा है जितना कि यहाँ पर लग रहा था। तो आप कह सकते हैं कि Mercator's Map कंट्रीज की शेप तो डिफाइन कर देता है बट उनका एक्चुअल साइज डिफाइन नहीं करता। इसीलिए हमें इंडिया बाकी कंट्रीज़ के कंपैरिजन में छोटा लगता है क्योंकि ये इक्वेटर लाइन के बहुत ज़्यादा करीब है और बाकी कंट्रीज़ इंडिया से काफ़ी दूर हैं, इक्वेटर लाइन से काफ़ी दूर हैं, इसीलिए इंडिया से काफ़ी ज़्यादा बड़ी लगती हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल कजाकिस्तान और मंगोलिया भी लगभग इंडिया जितने बड़े लगते हैं क्योंकि वो इक्वेटर लाइन से बहुत ज़्यादा दूर हैं। अगर ये भी इक्वेटर लाइन के करीब आ जाएं तो ये उतने बड़े नहीं लगेंगे जितने कि मैप में लगते हैं।
तो ये है Mercator's Map की सच्चाई। Thank you.